india icon channel में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे kale aalu ki Kheti के बारे में। जी हाँ, kale आलू। kisan अब कर रहे हैं kale aalu ki Kheti। यह आलू दक्षिणी अमेरिका में पाए जाने वाला आलू है। अब भारत में भी सभी kisan इसको खेती करने लगे हैं। आलू का वनस्पतिक नाम Solanum tuberosum है। यह सोलेनम प्रजाति का आलू है। काला आलू में पाए जाने वाला एक एंटीऑक्सीडेंट एंथोसाइनिन के नाम से जाना जाता है। यह काला आलू शुगर पेशेंट के साथ-साथ कैंसर के मरीजों के लिए काफ़ी फायदेमंद है। इस काला आलू में फैट बिल्कुल नहीं है। यह काला आलू खून के कमी को पूरा कर मोटापा भी कम करता है। इस आलू को खाने से हीमोग्लोबिन तेजी से बढ़ते हैं और नर्वस सिस्टम को मजबूत करता है। इस आलू में शुगर की मात्रा बहुत कम मात्रा में पाई जाती है। तो आप इसकी व्यावसायिक खेती करके इसका लाभ उठा सकते हैं। भारत में जो kisan हैं वो अब इसकी खेती करने लगे हैं। kisan kale aalu ki Kheti कर अपनी आमदनी को 10 गुना बढ़ा सकते हैं। इसकी बीज की कीमत एक सौ दस रुपये प्रति किलो है। एक किलो आलू को, आलू के बीज को रोपने के बाद 10 किलो तक उत्पादन होता है। यह मार्केट में खुदरा मूल्य तीन सौ रुपये किलो बिकता है। और <clears throat> kisan अगर सौ रुपये किलो भी अगर मार्केट में होलसेल के रूप में बेचते हैं तो लगभग एक हज़ार रुपया इनको बेनिफिट होती है। यानी कि एक किलो रोपने के बाद ये एक हज़ार रुपये, एक सौ दस रुपया इनकी लागत आती है बीज पर, और ये बेचते हैं एक हज़ार रुपया, यानी कि दस गुना आप इसकी कीमत को बढ़ा सकते हैं आप। तो आप kale aalu ki Kheti कर अपने आमदनी को दस गुना बढ़ा सकते हैं। इसकी बीज कहाँ से प्राप्त करें? तो अभी आप जो यूनिवर्सिटी हैं, सरकारी यूनिवर्सिटी है, उससे आप प्राप्त कर सकते हैं। दूसरे नंबर पर आप कोई अगर kisan खेती कर रहे हैं तो उनके पास से भी आप लेकर इसकी खेती कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा आपको? अगर वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और लाइक भी कर दें। तो हम आपसे लेते हैं अलविदा, फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।